हेलो बच्चों, आपकी एग्जाम हो चुकी है, रिजल्ट आ चुके हैं। अब नेक्स्ट जो है कौन सी Branch लेनी है, कौन सी college लेनी है, उसमें बहुत बड़ा कंफ्यूजन रहता है। कई स्टूडेंट्स ने तो इतना सोचा ही नहीं था कि आईआईटी होने के बाद में हमें कौन सी Branch लेनी है। In fact most of the students इतना नहीं सोचते हैं। तो इस डिसीजन को लेने में हम आपकी थोड़ी सी हेल्प करते हैं। इसी पर्पस के लिए ये वीडियो बनाया गया है। मैट्रिक्स की काउंसलिंग से रिलेटेड एक सीरीज बनाई थी हमने, उस सीरीज में ये वीडियोस थे, उसमें जो फिफ्थ नंबर का वीडियो है यही वीडियो है, कौन सी Branch सेलेक्ट करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है क्योंकि आप देखिए आपने बहुत मेहनत की है, अब एक गलत Branch आप सेलेक्ट कर लेते हो काउंसलिंग में थोड़ी सी मिस्टेक है इधर उधर से गलत नॉलेज के बेसिस पर, तो फिर आगे आपका पूरा कैरियर चेंज हो जाता है। आप ऐसे देख लीजिए, लाइफ डिफाइनिंग डिसीजन होगा ये आपके लिए। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि आपको ग्रेजुएशन के बाद में क्या-क्या करना होता है, मतलब क्या-क्या ऑप्शंस हमारे पास अवेलेबल होते हैं। कई स्टूडेंट्स जो हैं वो कैंपस प्लेसमेंट लेते हैं। कैंपस प्लेसमेंट में जो जॉब्स होती हैं, कई कोर जॉब्स होती हैं, मतलब बेसिकली Branch स्पेसिफिक जॉब्स होती हैं। कई फिर उसके अलावा आती है non core jobs. Non core jobs में आईटी होता है, एनालिटिक्स होता है, कंसल्टिंग, बैंकिंग, मार्केटिंग, कोच, आप टीचिंग में भी आ सकते हो, ठीक है। नॉन कोर जॉब मतलब जनरली Branch से इंडिपेंडेंट होती है। कोर जॉब्स मतलब Branch स्पेसिफिक जॉब्स ही होती हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट जॉब्स होती हैं पीएसयूज में, O N G C, I O C L, H P C L etcetera. इसके अलावा एक इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज होता है, वहां भी आप जा सकते हो। कई स्टूडेंट्स जो हैं फर्दर स्टडीज करना चाहते हैं बाहर जाके, पोस्ट ग्रेजुएशन या पीएचडी करना चाहते हैं बाहर जाके। कई स्टूडेंट्स आईआईएम से एमबीए करना चाहते हैं। एक और ऑप्शन होता है सिविल सर्विसेज की तैयारी करना। तो अलग-अलग स्टूडेंट्स के लिए थोड़ा सा अलग-अलग प्रायोरिटीज होती है। कौन सा आपके दिमाग में ऑप्शन है, उसके लिए कौन सी college बढ़िया है या कौन सी Branch बढ़िया है, वो सब चीज़ें हम इसमें डिस्कस करना चाहते हैं। देखो ध्यान रखना, एक्चुअल में ये डिपेंड करता है कि आपका गोल क्या है लाइफ में, उसके हिसाब से ब्रांचेस मैटर करती है, उसके हिसाब से कॉलेजेस मैटर करती है, ठीक है। स्टूडेंट्स कई मिस्टेक्स करते हैं, उनमें जो कॉमन मिस्टेक्स होती है वो एक तो होती है कि वो अपने पड़ोसी या रिश्तेदारों से पूछ लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल उनको इतना नहीं पता है, हो सकता है उन जो आपके पड़ोसी या रिश्तेदार उनको आपके बराबर ही पता हो या हो सकता है आपसे कम ही पता हो। ऐसा क्यों है? क्योंकि जैसे आप किसी भी रिश्तेदार से आप बात करते हो तो मोस्ट प्रोबेबली उसने जो ग्रेजुएशन होती है वो 25-30 साल पहले की होती है। 25-30 साल में जो इंडस्ट्री है, ये कॉर्पोरेट इंडस्ट्री है या जो भी पढ़ाई का जो सिनेरियो है, ये कंप्लीटली बदल चुका है।
अब अगर आपका जो रिलेटिव है वो अगर इस फील्ड से रिलेटेड है तब तो उसको पता है, और मोस्ट प्रोबेबली वो फील्ड से रिलेटेड नहीं होता है तो उसके इस, वो उसकी जो नॉलेज है वो अपडेटेड नहीं है। वो अपनी तरफ से तो आपका भला चाह रहा है, वो आपको एडवाइस सही दे रहा है, बट उसकी नॉलेज अपडेटेड नहीं है, इसलिए जो उसकी एडवाइस है वो सही नहीं होगी। समझ में आ गया? मतलब आप देख सकते हो कि अभी जैसे फॉर एग्जांपल अभी एंड्रॉयड 10 चल रहा है, अब एंड्रॉयड 10 की ऐप को आप एंड्रॉयड 1 के मोबाइल में डाल दोगे तो मोबाइल हैंग ही होगा। तो कारण वही है कि वो जो सॉफ्टवेयर वो अपडेट नहीं हुआ है। तो ये ध्यान रखना, रिलेटिव्स और नेबर्स की जो एडवाइसेस हैं आप उनको अवॉइड करें। हाँ, अगर कोई रिलेटिव या नेबर जो इस फील्ड से रिलेटेड है उसकी आप एडवाइस कंसिडर कर सकते हो, जब बट मोस्ट प्रोबेबली वो जो रिलेटिव या नेबर है वो इस फील्ड से रिलेटेड नहीं होता है। एक और मिस्टेक करते हैं आईआईटी में जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के स्टूडेंट्स होते हैं उनसे वो डिस्कस करते हैं, उन बच्चों को भी नहीं पता है, अभी वो गए तो हैं, उनको प्लेसमेंट का जो सिनेरियो है वो फाइनल ईयर में जाके पता चलता है। फर्स्ट सेकेंड ईयर में तो उनकी प्रायोरिटीज ही अलग रहती है। बहुत सारे स्टूडेंट्स तो मिसगाइडेड रहते हैं कि उन्हें क्या करना है जबकि करते कुछ और हैं। क्यों? क्योंकि वही जो प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिल पाती है। तो first year second year students को इतना नहीं पता होता है, first year second year students को आपसे हल्का सा ज़्यादा पता होता है, तब आप बेसिकली उनकी एडवाइस भी ना लें, ठीक है। फिर एक नेक्स्ट क्वेश्चन उठता है कि हमें इतना कैसे पता है, हमारी एडवाइस का इतना इंपॉर्टेंस क्यों है? देखो उसके पीछे रीजन ये है कि मैट्रिक्स से हर साल 200 से ज़्यादा स्टूडेंट्स आईआईटीज में जाते हैं, एडमिशन लेते हैं और हम उन स्टूडेंट्स के रेगुलर टच में रहते हैं। दिसंबर में जब प्लेसमेंट सेशन कंप्लीट हो जाता है उनका, मतलब फर्स्ट राउंड, तो उसके बाद में हम उन फाइनल ईयर के स्टूडेंट से बात करते हैं कि कौन सी branch में क्या प्लेसमेंट्स हुए, कौन सी branch बढ़िया हो रही है, क्या नया पैटर्न आ रहा है, कौन सी branch की वैल्यू कम हो रही है, कौन सी branch की वैल्यू ज़्यादा हो रही है, वो सारी चीज़ डिस्कस करते हैं। तो इसलिए हमें इतना पता रहता है। इस बेसिकली हमारा जो सॉफ्टवेयर है वो अपडेटेड है, जबकि जो अगर हम ये सब ना करें तो हमारी जो एडवाइस वो भी रिलेट आपके रिलेटिव की एडवाइस की इक्विवेलेंट हो जाएगी। बट हम आप स्टूडेंट्स के लिए इतना करते हैं, आपके लिए हमें सब, हम सब पता करते हैं कि अभी जब काउंसलिंग का टाइम हो तो हम आप एक, हम आपको एक प्रॉपर एडवाइस दे पाएँ। एंड इसके अलावा हमारे कई बैचमेट्स भी हैं जो बड़ी-बड़ी कंपनीज में काम कर रहे हैं, कई की पोजीशंस काफ़ी अब ऊपर की तरफ हो गई हैं, कई बाहर काम कर रहे हैं, तो उनसे भी हम रेगुलरली टच में रहते हैं। वहाँ से भी हमें पता चलता है कि ग्लोबल लेवल पे अभी सिनेरियो किस तरह से चेंज हो रहा है। दैट्स वाई हमारी जो एडवाइस है उसकी इंपॉर्टेंस थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है।
तो सबसे पहले हम देखते हैं कि आईआईटीज का जो ऑर्डर है वो क्या है, मतलब एम्प्लॉयर्स, मतलब जो कंपनीज जो नौकरी देने वाली है उनके मन में आईआईटीज की जो रैंकिंग है वो किस तरह से। फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो रैंकिंग है वो हमारा परसेप्शन है, जो हमने इधर उधर से बातें की उसके बेसिस पे है। रैंकिंग चेंज भी हो सकती है, बट फिर भी हम आगे डिस्कस करते हैं। आप अगर लेवल मानो टीयर वन, टीयर वन मतलब सबसे टॉप पे जो आईआईटीज हैं वो आईआईटी बॉम्बे, दिल्ली और मद्रास है। तीनों लगभग सेम ही लेवल पे है। वो डिपेंड करता है कि स्टूडेंट या जो कंपनी है वो किधर का है। उनके लिए कोई बॉम्बे के नज़दीक है तो उनके लिए बॉम्बे सबसे बढ़िया हो जाता है, कोई दिल्ली के नज़दीक है तो दिल्ली सबसे बढ़िया हो जाता है। तो इन तीनों आईआईटीज को हम लगभग एक ही लेवल पे मानते हैं, फर्स्ट लेवल टीयर वन पे। ये टीयर वन है तो टीयर 1.3 मतलब इनके थोड़ा सा नीचे, इक्विवेलेंट आप नहीं कहोगे, थोड़ा सा नीचे IIT Kanpur and IIT Kharagpur. फिर टीयर वन अगर इन्हें माने तो टीयर थ्री मतलब इनसे काफी नीचे हो जाते हैं IIT Guwahati, IIT Roorkee and BITS. BITS में हम यहाँ बिट्स पिलानी की बात कर रहे हैं, इसको हम टीयर थ्री पे मान रहे हैं तो टीयर फोर पे है आईआईटी बीएचयू, और फिर टीयर फाइव सिक्स पे जो बाकी नई आईआईटीज एंड आईआईटी धनबाद। हम यहाँ आईआईटी धनबाद की सारी ब्रांचेस को कंसिडर करते हुए बात कर रहे हैं, केवल हम माइनिंग इंजीनियरिंग की बात नहीं करें। अगर आप माइनिंग इंजीनियरिंग की बात करोगे तो आईआईटी धनबाद थोड़ी ऊपर आ जाती है, बट हम सारी ब्रांचेस को कंसिडर करते हुए बात कर रहे हैं। टीयर फाइव सिक्स में टॉप फाइव एनआईटीज एंड डीटीयू। अब आप देख सकते हो हम इन दोनों को सेम ही मान रहे हैं, क्योंकि एक्चुअल में जो ऊपर की एनआईटीज, एनआईटी त्रिची, वारंगल वगैरह, वो कई नई आईआईटी से भी बढ़िया होती हैं। तो इसलिए वो डिपेंड करता है कि आप कहाँ हो, सब मतलब परसेप्शन चेंज हो सकता है इधर उधर, तो इसलिए ये लगभग इक्विवेलेंट है। किसी आप एक को फाइव पे मान लो तो दूसरा सिक्स पे हो जाएगा। और बाकी जो एनआईटीज है वो टीयर सेवन पे। तो ये जो है ये हमने कॉलेजेस का जो प्रायोरिटी ऑर्डर है कि आप अगर सिर्फ एज ए होल कॉलेज को कंसिडर करते हो तो ये उनका प्रायोरिटी ऑर्डर हो जाता है, ठीक है। ये ध्यान रखना, आईआईटीज में जो नई आईआईटीज है उनकी इतनी वैल्यू नहीं है, उनका इतना एलुमनाई बेस नहीं है, उनके कंपैरिजन में कई पुरानी बढ़िया एनआईटीज भी हैं। बट फिर भी अगर कोई स्टूडेंट आईआईटी लेना ही चाहता है, नई आईआईटी लेना चाहता है, तो फिर नई आईआईटीज में भी आईआईटी हैदराबाद एंड आईआईटी गांधीनगर सबसे ऊपर कंसिडर की जाती है। कई रीजंस हैं, वो रीजंस हम इतना डिस्कस नहीं कर रहे हैं। एक और चीज, आप अगर जैसे बाकी एनआईटीज बच गई हैं या कोई आईआईटी बच गई है, आप उनमें अगर डिफरेंशिएट करना चाहते हो तो फिर वहाँ जो फैक्टर आता है वो उस आईआईटी के बजाय वो कौन सी सिटी में है, कौन सी लोकेशन है उसकी, वो इंपॉर्टेंट हो जाती है। मतलब आप कोई कॉलेज ऐसी पिक कर रहे हो जो बढ़िया सिटी में है, उसकी वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी एज कंपेयर टू जो कोई छोटे टाउन में है, ये ध्यान रखना। तो जहाँ क्लियरली क्लासिफाइड प्रायोरिटी ऑर्डर है वो तो अलग चीज़ होगी, पर जहाँ कंफ्यूजन हो वहाँ ये ध्यान रखना उस कॉलेज का सिटी कौन से शहर में है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि जो आपका ओवरऑल डेवलपमेंट होता है उसमें सिटी का कंट्रीब्यूशन भी काफ़ी होता है। क्लियर है? तो आपको जैसे बाकी एनआईटीज में भी प्रायोरिटी ऑर्डर रखना हो या जो नई आईआईटीज में प्रायोरिटी ऑर्डर रखना हो तो आप वहाँ सिटी को इंपॉर्टेंस दे सकते हो, कौन से शहर में वो आईआईटी या एनआईटी है। फिर नेक्स्ट हम ब्रांचेस देख लेते हैं कि कौन सी ब्रांच की आज के सिनेरियो में क्या वैल्यू है। तो अगर हम स्टार्ट करते हैं सबसे ऊपर वाले लेवल, टॉप लेवल पे कंप्यूटर साइंस आती है। कंप्यूटर साइंस को आप अगर लेवल वन पे मानते हो तो फिर लेवल थ्री फोर, थ्री या फोर के बीच में कहीं इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, इकोनॉमिक्स, आप देख सकते हो काफी डिफरेंस है। कंप्यूटर साइंस एक अलग ब्रांच है, फिर उसके बाद में इलेक्ट्रॉनिक्स, इलेक्ट्रिकल आती है, इस ये एकदम टॉप लेवल पे, फिर उसके बाद में फिर उसके बाद में लेवल फाइव पे अगर आप इसको थ्री और फोर के बीच में कहीं मानते हो तो फाइव पे आती है aerospace, civil, chemical, manufacturing, metallurgical, production and industrial engineering, ocean engineering, naval architecture, mining engineering. ये मतलब ये लगभग सेम सी ब्रांच होती है। मतलब कई ब्रांचेज इनमें जल्दी फिल हो जाती है, कई लेट हो जाती है, बट बाकी प्लेसमेंट सिनेरियो में कोई खास अंतर रहता नहीं है। लेवल सिक्स प्लेसमेंट सिनेरियो में ये जो biotech, textile, agriculture, geology, geophysics, physics and chemistry, ये थोड़ी सी नीचे आती हैं क्योंकि ये थोड़ी रिसर्च ओरिएंटेड होती है, जो फर्दर स्टडीज के लिए ज़्यादा बढ़िया ब्रांचेज होती है। मतलब इनमें फर्दर स्टडीज का ऑप्शन रहता है, थोड़ा जॉब्स का ऑप्शन थोड़ा कम रहता है। तो अगर एक लाइन में अगर मेरे को बोलना हो तो मैं बोलूँगा कि भाई कंप्यूटर साइंस एक अलग ब्रांच होती है, बाकी ब्रांचेस में ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। कंप्यूटर साइंस का अलग लेवल होता है, बाकी ब्रांचेस मोर और लेस इक्विवेलेंट होती है। अगर आपको उन ब्रांचेस में भी प्रायोरिटी ऑर्डर रखना है तो ये प्रायोरिटी ऑर्डर हो गया। तो हमने आईआईटीज का ऑर्डर देख लिया, ब्रांचेस का ऑर्डर देख लिया, अब हमें क्या करना है, हम कौन से आईआईटी लें, हम आईआईटी को प्रेफरेंस दें या ब्रांच को प्रेफरेंस दें। तो ये ध्यान रखना, मोस्ट ऑफ द केसेस में आईआईटी को प्रेफरेंस दी जाती है। आप अगर जॉब सिनेरियो में देखते हो तो आपको समझना पड़ेगा जॉब्स कैसे लगती है। जनरली जो कंपनीज होती हैं वो ये दिमाग में नहीं बिठा, देखो अगर एकदम ब्रांच स्पेसिफिक जॉब हो तो अलग बात है, बाकी जो ये नॉन कोर जॉब्स होती हैं, एनालिटिक्स हो गई, मार्केटिंग हो गया, कंसल्टिंग हो गया, इनमें कंपनीज ये दिमाग में नहीं बिठा के जाती हैं, कॉलेज में जाती हैं तो कि इस ब्रांच से मेरे को स्टूडेंट उठाना है। वो पहले आईआईटी जाएँगी, फिर वहाँ उससे जो डिजर्व्ड कैंडिडेट मिलेगा उस स्टूडेंट को वो जॉब देंगे। क्लियर है? तो जो कंपनी वो पहले आईआईटी जाती है, फिर वहाँ से स्टूडेंट सेलेक्ट करती है। दैट मींस आईआईटी की जो लोकेशन है वो इंपॉर्टेंट हो गई है। एक अच्छी आईआईटी में थोड़ी सी नीचे की Branch लेना और एक नई आईआईटी में ऊपर की Branch लेना, तो हमेशा हम अच्छी आईआईटी में नीचे की Branch को प्रेफर करेंगे। जैसे यहाँ आप देख सकते हो, मैं आईआईटी बॉम्बे में जो सिविल है उसको आईआईटी रुड़की की इलेक्ट्रिकल से ज्यादा बढ़िया मानूँगा। आईआईटी खड़गपुर की माइनिंग को मैं आईआईटी बीएचयू की मैकेनिकल से ज्यादा बढ़िया मानूँगा। आईआईटी खड़गपुर की आप बायोटेक और जी जियोलॉजी जियोफिजिक्स के हटा, हटा अलावा जो भी Branch है उसको मैं आईआईटी बीएचयू धनबाद की कोई भी Branch से बढ़िया मानूँगा, एक्सेप्ट कंप्यूटर साइंस। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, कंप्यूटर साइंस का लेवल थोड़ा अलग रहता है। तो ये ध्यान रखना, अगर हमें कोई कंफ्यूजन हो तो हम आईआईटी मतलब college की जो लोकेशन है, कौन सी आईआईटी है, उसको हम प्रेफरेंस देंगे, उसके बाद में हम Branch को प्रेफरेंस देंगे। समझ में आ गया कौन सी आईआईटी है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, अनलेस अनटिल कंप्यूटर साइंस है, कंप्यूटर साइंस का अलग लेवल होता है, बाकी में अगर हम देखें तो। अब नेक्स्ट हम देखते हैं गवर्नमेंट जॉब्स। गवर्नमेंट जॉब्स में क्या है, तो देखो गवर्नमेंट जॉब्स में अगर हम इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज की बात करें तो वहां Branch इंपॉर्टेंट हो जाती है। इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज है, वहां गवर्नमेंट जॉब्स में एक्चुअल में Branch इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो ये ध्यान रखना, आईईएस है, इंडियन इंजीनियरिंग सर्विसेज है, वहां electrical engineering, mechanical engineering, civil engineering, ये तीन ब्रांचेस काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। ऐसे तो आप केमिकल भी ले सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक्स भी ले सकते हो, बट मोटा मोटी ये तीन रहती है। फिर एक आता है Indian economic services. Indian economic services है तो वहाँ आईआईटीज में इकोनॉमिक्स का भी प्रोग्राम है, तो अगर आप इस जॉब का सोच रहे हो तो वो फिर वो इकोनॉमिक्स वाला प्रोग्राम आप ऑप्ट कर सकते हो। इसके अलावा पीएसयूज में जॉब्स के लिए जैसे ओएनजीसी तो केमिकल माइनिंग जियोलॉजी हो गया, आईओसीएल एचपीसीएल है तो उसके लिए केमिकल मैकेनिकल हो गया, कोल कोल इंडिया तो उसके लिए माइनिंग हो गया। तो बेसिकली पीएसयूज के लिए भी ये ब्रांचेस है। तो ये ध्यान रखना, गवर्नमेंट जॉब्स में Branch इंपॉर्टेंट होती है, उनके लिए एक रिटन एग्जाम होता है, वहां फिर आपके लिए Branch इंपॉर्टेंट होती है। तो अगर आपका दिमाग में फिक्स्ड है कि आपको गवर्नमेंट जॉब ही करना है, ये इन्हीं में से जॉब उठाना आपको, तो फिर आप Branch को प्रायोरिटी ऑर्डर में ऊपर रख सकते हो, वहां फिर आप college सेक्रीफाइस कर सकते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं कि अगर हमें बाहर पढ़ने जाना हो तो, तो देखो फॉरेन स्टडीज के लिए अगर आपको जाना है तो फिर सारी ब्रांचेस में सब ऑप्शंस बराबर हैं, फिर वहां आप Branch की बजाय college को प्रेफर कीजिए, क्योंकि सारी ब्रांचेस में बाहर इक्वल अपॉर्चुनिटीज है। ऐसा नहीं है कोई Branch में ज़्यादा है कोई Branch में कम है, सब ब्रांचेस में लगभग इक्वल अपॉर्चुनिटीज हैं। तो इसलिए अगर आपका दिमाग में पहले से ही फिक्स्ड है कि आपको फॉरेन स्टडीज के लिए जाना है तो फिर आपको Branch को बिल्कुल प्रेफरेंस नहीं देना, वहां फिर आप आपको आईआईटी को ही प्रेफरेंस देना, अनलेस अनटिल आपका ऑलरेडी इंटरेस्ट डिसाइडेड हो। तो आपको अगर पहले से पता है कि आपको इस फील्ड में ही रिसर्च करना है, इस फील्ड में ही आपको पोस्ट ग्रेजुएशन या पीएचडी करना है तो अलग बात है। अगर नहीं फिक्स्ड है तो फिर वहां Branch को अवॉइड करके आईआईटीज को प्रेफरेंस दे सकते हो।
नेक्स्ट हम देखते हैं कि अगर किसी स्टूडेंट को सिविल सर्विसेज की तैयारी करनी हो तो सिविल सर्विसेज की तैयारी में फिर ना वहाँ Branch इमटीरियल हो जाती है, Branch बिल्कुल मैटर नहीं करती। क्यों? क्योंकि 90% स्टूडेंट्स ह्यूमैनिटीज के सब्जेक्ट उठाते हैं, तो वहाँ Branch बिल्कुल नहीं मैटर करती। इसके अलावा कई स्टूडेंट्स के दिमाग में एक और कंफ्यूजन रहता है कि आईआईटी दिल्ली में अगर हम जाएं तो हमारी सिविल सर्विसेज की तैयारी काफ़ी बढ़िया हो जाती है। थोड़ा सा फर्क पड़ता है, बाकी नहीं फर्क पड़ता, क्योंकि एक्चुअल में जो सीरियस प्रिपरेशन होती है वो आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के बाद ही स्टार्ट होती है। ग्रेजुएशन के दौरान बहुत ज़्यादा डेडिकेशन चाहिए होता है स्टूडेंट को सिविल सर्विसेज की तैयारी करने के लिए, तो प्रैक्टिकली स्पीकिंग ग्रेजुएशन के दौरान वो तैयारी हो नहीं पाती है। हाँ, अगर आप बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड हो तब तो अलग बात है, अदरवाइज आईआईटी दिल्ली कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, आप कोई दूसरी आईआईटी में भी आप ग्रेजुएशन कर सकते हो अगर आपको रिलेटिवली ठीक Branch मिले या रिलेटिवली ठीक एटमॉस्फेयर मिलता है तो ठीक है। तो सिविल सर्विसेज के लिए Branch बिल्कुल नहीं मैटर करता। और एक और कईयों को ऐसा लगता है आईआईटी दिल्ली में नहीं हुए तो हमारा सिविल सर्विसेज में हो ही नहीं सकता, वो भी कोई जरूरी नहीं है, आप कोई दूसरी आईआईटी में जाके भी सिविल सर्विसेज की तैयारी कर सकते हो। इसके अलावा एक और डाउट रहता है कि फोर ईयर कोर्स लें या फाइव ईयर कोर्स लें, तो ये ध्यान रखना फाइव ईयर कोर्स के कंपैरिजन में फोर ईयर कोर्स हमेशा बेनिफिशियल रहता है, बिकॉज क्योंकि फाइव ईयर कोर्स का बेनिफिट कहाँ होता है, फोर ईयर कोर्स का बेनिफिट कहाँ होता है। फोर ईयर कोर्स में आपका एक साल बच जाएगा, चार साल बाद ही आप पास आउट हो जाओगे। फाइव ईयर कोर्स में दिखने में तो आपको ऐसा लग रहा है कि आपका पोस्ट ग्रेजुएशन भी हो गया है, एक साल कम लगा और उसमें आपको पोस्ट ग्रेजुएशन भी मिल गया है डिग्री, बट उस डिग्री का कोई यूज आता नहीं है। उस डिग्री का यूज तभी आएगा जब आपको इंडिया में ही पीएचडी करनी हो। अगर आप बाहर यूएस वगैरह में जाके पीएचडी करते हो तो जनरली स्टूडेंट वहाँ पोस्ट ग्रेजुएशन दोबारा करते हैं, तो इफेक्टिवली वो जो है एक साल आपका खराब ही हुआ है। इसके अलावा मान लो फॉर एग्जांपल आपको यूपीएससी की तैयारी करनी हो तो भी वहाँ जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो ग्रेजुएशन ही होता है, तो एक तरह से आपने एक साल एक्स्ट्रा दे दिया अगर आपने फाइव ईयर ऑप्ट किया है तो। आपको मान लो एमबीए करना है तब भी आपने एक साल एक्स्ट्रा दे दिया, आपको जॉब करनी है तब भी आपने एक, एक साल एक्स्ट्रा दे दिया। तो केवल एक ही सिनेरियो में five year course better option होता है अगर आपको इंडिया में ही पीएचडी करनी हो तो, अदरवाइज फाइव ईयर जो कोर्स है वो ऑप्शन नहीं है, ठीक है। हाँ, अगर आप ऐसे देखो कि आईआईटी में फाइव ईयर और कोई एनआईटी में फोर ईयर, तो उसके लिए तो मैं आपको पर्सनली सजेस्ट करता हूं कि आईआईटी में फाइव ईयर कोर्स बढ़िया होता है, ठीक है। वो अलग बात है, पर हम आईआईटी के फाइव ईयर को आईआईटी के फोर ईयर से कंपेयर कर रहे हैं, हम आईआईटी के फाइव ईयर को एनआईटी के फोर ईयर से कंपेयर नहीं कर रहे हैं। ये ध्यान रखना, आईआईटी का फाइव ईयर कोर्स के कंपेरिजन आईआईटी का फोर ईयर कोर्स हमेशा बढ़िया रहता है अगर ऑप्शन अवेलेबल हो तो। अब आपके मान लो रैंक बहुत पीछे है कि आपको आईआईटी में फाइव ईयर ही मिल रहा हो तो फिर जो मिल रहा है वही सबसे बढ़िया होता है। तो ये क्लियर है। फोर ईयर फाइव ईयर में आप ट्राई कर सकते हो फाइव ईयर को अवॉइड करने का, फोर ईयर बेटर रहता है।
कॉलेजेस में जनरली जो लोकेशन है, जो कौन सी आईआईटी वो ज़्यादा मैटर करती है एज कंपेयर टू Branch. कहाँ कहाँ कौन सी चीज़ मैटर नहीं करती, कौन सी चीज़ मैटर करती है, हम ऑलरेडी पहले डिस्कस कर चुके हैं कि सिविल सर्विसेज के लिए क्या है, गवर्नमेंट जॉब्स करनी हो तो क्या है, अगर हमें प्लेसमेंट लेना हो तो क्या है, नई आईआईटीज़ में हमें अगर कोई पिक करना हो तो हम किस तरह से पिक करेंगे, बाकी एनआईटीज़ में हमें पिक करना हो तो हम जो सिटी है, कौन से शहर में है, उसको मैटर, उसको हम इंपॉर्टेंस देंगे। तो लगभग आपके सारे क्वेश्चंस के आंसर मिल गए हैं। आप काउंसलिंग प्रोसेस एंजॉय कीजिए, गलती मत कीजिए, क्योंकि आपकी एक गलती, आपने अगर प्रायोरिटी ऑर्डर थोड़ा गलत भर दिया तो वो आपका कैरियर पे इफेक्ट डालेगा। अब डिस्कशन सभी से कीजिए, बट आप बात उसी की मानिए जिसके बारे में आपको पूरा विश्वास हो कि उस बंदे को चीजें पता है और आपको एडवाइस सही दे रहा है। ठीक है, ऑल द बेस्ट, एंजॉय।